आज मैं बनाऊंगी अचार का मसाला। यह बनाने में बहुत आसान है। इसको बना करके आप स्टोर करके रख सकते हैं। इस मसाले को आप जब मन चाहे अचार में, चाहे खट्टा मीठा कोई भी अचार हो, अचार में डाल सकते हैं। या फिर आप अचारी चिकन, मटन या फिर अचारी सब्जियां भी बना रहे हैं तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नमस्कार, Bhumi's Kitchen and Lifestyle में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन है, यहाँ ऑन कर सकते हैं। लाइक शेयर ज़रूर करें। यहाँ पे मैंने लिया है जीरा, जीरा 25 ग्राम लिया है मैंने। और यहाँ पे है राई के दाने, इसको भी 25 ग्राम लिया है। और अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मेथी के दाने, इसके बाद तीन चम्मच जो है सौंफ, Fennel सीड। इसको हम पाँच मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अगर आप इसी प्रोसेस में बनाएंगे तो आपका जो अचार मसाला है परफेक्ट बनेगा। इसका पूरा जो ingredients है इसका मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और हम इसमें लेंगे लाल मिर्च 20 ग्राम, इसके बाद धनिया पाउडर है 100 ग्राम। आपको सेम मात्रा ingredients जितना दिया गया है उतना ही लेना है। इसके बाद Kashmiri लाल मिर्च जो है तीन चम्मच लेना है आपको, बड़ा चम्मच। और हल्दी पाउडर डेढ़ से दो चम्मच लेना है आपको। इसको पहले से मैंने पाउडर बना के रख लिया था। अगर आप चाहे तो धनिया पाउडर जो है, मेरे पास साबुत वाला नहीं है अभी, तो मैं पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो इसका धनिया जो है साबुत ले सकते हैं। इसको भी हम एक मिनट तक भूनेंगे, थोड़ा सा इसका थोड़ा कच्चापन रह जाए तो चला जाएगा। इसके बाद हम नमक डालेंगे इसमें दो चम्मच। अभी नमक को भी हम थोड़ी देर के लिए रोस्ट कर लेंगे ताकि नमक में भी जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर रहेगा वो चला जाएगा। अभी इसको हम जो साबुत वाला मसाले था इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। लगभग आधा घंटा में ठंडा हो जाएगा या फिर नॉर्मल टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर में आने तक आप इसको ठंडा करने के लिए रख दीजिए। अभी इसको ग्राइंडर जार में इसको पहले हम साबुत वाला जो मसाले था इसको हम ग्राइंड करेंगे। थोड़ा दरदरा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है क्योंकि अचार में ही डालना है इसको। तो थोड़ा सा कुछ भी सौंफ वगैरह आए मुंह में तो अच्छा लगता है। तो देखिए दरदरा मैंने पीस लिया है, एक दो एक दो बार ग्राइंडर में चला लिया है। उसके बाद हमारा जो सूखे मतलब पाउडर जो बना हुआ मसाला था इसमें हम अभी डाल देंगे और इसको फिर से हम दोबारा ग्राइंड करेंगे।
अभी पाउडर को भी मैं उस मसाले के साथ मिला के मैंने पीस लिया है, इसको छानने की ज़रूरत नहीं है। तो इस मसाले को आप जब भी अचार बना रहे हैं, मीठे वाला हो या फिर खट्टा वाला हो, कोई भी अचार बना रहे हैं तो जब भी आप अचार बनाना है तो इस मसाले को डाल करके आप बना सकते हैं तुरंत। तो इसको पहले से बना करके रख लीजिए, चाहे अचार हो या फिर इसको आप चिकन अचारी, मटन अचारी या फिर दूसरे जो अचारी सब्जियां बनती हैं उसमें आप इस मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। Thank you.